बात लगातार कोरोना वायरस के हम कर रहे हैं। देश में आज से कोरोना संक्रमण मुक्त इलाकों में सीमित छूट देने की शुरुआत हो गई, यानी कि Modified Lockdown की शुरुआत हो गई है, लेकिन अलग अलग हिस्सों से तस्वीरें लगातार सामने आ रही है जहां पर कंफ्यूजन की स्थिति बनी हुई है। क्या हालात है अलग अलग जगहों की, वो तस्वीरें आप तक पहुंचाते हैं। अलग अलग जगहों से मेरे सहयोगी जुड़े हुए हैं। दिल्ली से अदिति नागर है ब्यूरो चीफ, और जोधपुर से राजीव गौड़ मेरे साथ जुड़े हुए हैं, अजमेर से कौशल हैं, उनके पास भी मैं जाऊंगी, लेकिन सबसे पहले अदिति मैं आपके पास आ रही हूँ। हालांकि दिल्ली में तो Modified Lockdown जारी नहीं हुआ क्योंकि वहां पर जो स्थिति है वो लगातार बिगड़ रही है। अभी क्या ताजा अपडेट है राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली को लेकर? चलिए अदिति तक आवाज नहीं पहुंच रही है, राजीव का रुख करते हैं। राजीव, कैसी तस्वीर सुबह से लेकर अभी तक आप देख पा रहे हैं? वहां पर लोगों में कंफ्यूजन है या फिर लोग स्पष्ट तौर से उनको पता है कि Modified Lockdown का मतलब है क्या? लोग समझ रहे हैं, पालन कर रहे हैं?
देखिए, कहीं ना कहीं जिस तरीके से Modified Lockdown की बात करें तो जोधपुर का मंडोर और बोरनेड़ा इलाका है जहां पे कुछ इंडस्ट्री शुरू हुई है। बाकी हाई रिस्क जोन है।
हम्म
जोधपुर में कल पचास मरीज आए थे, आज चार मरीज आए हैं, लेकिन लोग जो है Lockdown की पालना कर रहे हैं। सोशल डिस्टेंस की एक तस्वीर आपको दिखाते हैं। जोधपुर के इस वक्त सर्किट हाउस के पास स्थित नेशनल हैंडलूम पर जहाँ देखिए लोग अलग अलग खड़े हैं, हर किसी ने मास्क बांध रखा है और सबसे बड़ी बात है कि ये बचाव ही उपचार है। कुछ लोगों से जरा बातचीत कर लेते हैं। आज से Modified Lockdown तो चालू हो गया, लेकिन सोशल डिस्टेंस बराबर पालना की जा रही है।
बिल्कुल सोशल डिस्टेंस की पालना की जानी चाहिए। सोशल डिस्टेंस के लिए केंद्र सरकार, राज्य सरकार, सारे धर्मगुरु, सारे प्रबुद्ध व्यक्ति सब कुछ अपील कर रहे हैं। उस अपील को मानना चाहिए, पालना करनी चाहिए। अपनी समझ से भी ये सोचना चाहिए कि अपनी जान बचाने के लिए, अपने परिवार की जान बचाने के लिए, इस महामारी से अपने आप को बचाने के लिए सोशल डिस्टेंस रखना बहुत आवश्यक है।
तो आप देख सकते हैं कि देखिए चार लोग हैं, चारों अलग अलग जगह खड़े हैं और दूर दराज एक भाई जी खड़ी, उन्होंने भी मुंह ढक रखा है। और ये जो दुकानदार, उनसे भी जरा बात कर लेते हैं कि क्या किस तरीके से क्या बाकी सोशल डिस्टेंस की आप लोग पूरी पालना कर रहे हैं?
नहीं सर, बिल्कुल सही है Social Media.
तो आप देखिए कि जो सब्जी की दुकान है, किराने की दुकान है, वहाँ सोशल डिस्टेंस की पालना हो रही है। मंडोर का जो इलाका है या फिर बोरनेड़ा का इलाका, छोटी-छोटी इंडस्ट्री जो मजदूर आसपास रहते थे वो Modified Lockdown के चलते शुरू हो गई है, लेकिन जो बाहर के मजदूर हैं वो चूंकि आ नहीं सकते हैं, ऐसी परिस्थिति में कहीं ना कहीं वो बात जरूर सामने आ रही है। जी
बिल्कुल, और सरकार ने भी पहले ही सुनिश्चित कर दिया था कि सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखना है। Modified Lockdown जरूर है, लेकिन ख्याल आपको रखना है कि सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां ना उड़े। दिल्ली ब्यूरो चीफ अदिति नागर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अदिति, कैसी तस्वीर है राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली की? लगातार आंकड़े वहां पर बढ़ रहे हैं, हालांकि जो Modified Lockdown है उसका असर दिल्ली में दिखाई नहीं देगा।
लेकिन आपको बता दें फिलहाल हम संसद परिसर के बाहर खड़े हैं, ये संसद है और आज से क्योंकि modified Lockdown की बात यहाँ पर आई थी तो आज से यहाँ पर संसद सचिवालय खुल चुका है। लेकिन जितनी भी गाड़ियाँ संसद के अंदर जा रही हैं उनका सैनिटाइजेशन हो रहा है।
हम्म।
उसके अलावा भी सैनिटाइजेशन के साथ साथ जितने भी लोग कर्मचारी अंदर जा रहे हैं उनका थर्मल चेकअप हो रहा है, उसके बाद ही अंदर जाया जा रहा है। और इसके अलावा जितने भी जो यहाँ पर दूसरे मंत्रालय हैं वहाँ पर भी ठीक इसी तरह तमाम चीज़ें हो रही हैं। देखिए, मैं आपको ये बात भी बताना चाहूँगी कि हाल ही में, मतलब आज ही जो गृह मंत्रालय है उनकी तरफ से एक नई गाइडलाइंस जारी हुई हैं। उन गाइडलाइंस में ऑफिसेज में जब काम होगा तो किस तरीके से काम होगा, कैसे काम होगा, कितने लोग एक बार मीटिंग में होंगे, लिफ्ट में जाएंगे, तमाम तरीके की चीज़ें जो हैं वो भी बताई गई हैं। लेकिन इसके अलावा जो मुद्दा ये है, देखिए आज मैं गुड़गांव से लेकर जब दिल्ली पहुंची तो गाड़ियों की कतार मुझे देखने को मिली, हाईवे पर भी टोल भी चालू कर दिए गए हैं। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं, चाहे फिर वो जो एसेंशियल सर्विसेज हैं जिसमें अगर बात करें एग्रीकल्चर की, फार्मास्यूटिकल्स की, ईंटें बनाने को लेकर, और ख़ास तौर पे उन्होंने इलाके में जो कि गांव के इलाके हैं। तो देखिए ये बात तो सही है कि मॉडिफाइड जो आ, ये Lockdown है ये अलग-अलग राज्यों में लागू हो रहा है, लेकिन यहीं पे अगर केरल की बात करें तो केरल ने जो सरकार की गाइडलाइंस हैं उसके अलावा और बढ़ चढ़कर कुछ और भी खोलने की बात कही। तो गृह मंत्रालय की तरफ से उनको ये कहा गया कि आप जो हैं ज़्यादा और चीज़ें ना खोलें जिसमें और तरह की दुकानें भी थी और तमाम तरीके की सर्विस भी थी। तो गृह मंत्रालय की तरफ से उनको नोटिस भी दिया गया। इसके अलावा आपको बता दें कि दिल्ली में क्योंकि केसेस बढ़ रहे हैं तो दिल्ली ने modified Lockdown को अभी एक हफ्ते के लिए बढ़ा दिया है, एक हफ्ते के लिए बढ़ा दिया है। इसलिए दिल्ली का जो इलाका है, लुटियन जोन के अलावा जो दिल्ली सरकार के अंडर आता है वो अभी एक हफ्ते के लिए फिर Lockdown की स्थिति में रहेंगे। लेकिन जिन भी ग्रीन जोन वाले इलाके हैं, चाहे मैं महाराष्ट्र की बात करूं, Rajasthan की बात करूं, अलग-अलग राज्यों की बात करूं, वहां की सरकारें लगातार गृह मंत्री से पीएमओ को अपनी रिपोर्ट दे रही हैं कि कौन-कौन से वो जिले हैं जो ग्रीन जोन में है, वहां पर क्या-क्या खुल सकता है। तो केंद्र सरकार और गृह मंत्रालय की जो भी गाइडलाइंस के मुताबिक अलग-अलग राज्यों में चीजें खुल रही हैं। और यही वजह है कि मैं एक बार फिर दिखाना चाहूंगी, कुछ दिनों पहले जब मैंने यहाँ से लाइव दिया था तो एक सन्नाटा सा था। ये पूरा वो इलाका है जहां पर पीएमओ है, जहां पर जो बड़े मंत्रालय हैं वो सारे हैं, फाइनेंस मिनिस्ट्री है, यहाँ पर गाड़ियां नहीं दिख रही थी।
हम्म।
अब ये वो जगह है जहाँ पे लगातार आपको गाड़ियों का आवाजाही दिखाई देगी, लोग भी सड़कों पर उतरे हैं क्योंकि एसेंशियल सर्विसेज को लेकर यहाँ पर पूरी जो काम है वो शुरू कर दिया गया है। देखिए दो बातें हैं, एक तो Lockdown है क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है।
ठीक है अदिति, ठीक है, थोड़ी बहुत जो चहल पहल है वो जरूर देखने को मिल रही है, लेकिन सावधानी अभी भी लोगों को बरतनी होगी, वो अधिकारी हो, कर्मचारी हो या फिर काश्तकार हो, कामगार हो। आ, मैं अजमेर जाऊंगी कौशल के पास। कौशल, वहां की तस्वीरें क्या है सुबह से लेकर अभी तक? क्या लोग वहां पर modified Lockdown की पालना कर रहे हैं? लोगों को कोई असमंजस नहीं है? लोग जानते हैं सभी नियमों के बारे में?
जी देखिए, जहाँ तक हम बात कर रहे हैं Lockdown की, modified lockdown की दूसरा चरण है और हम इस समय खड़े हैं अजमेर के एक बाजार इलाके में, जहाँ लोगों की चहलकदमी और लोगों की बड़ी संख्या अक्सर देखा कर देखा जाती थी, लेकिन हालात यहाँ पर जो है अभी भी वैसे ही हैं जैसे दो दिन पहले थे। सोशल जो डिस्टेंसिंग है वो यहाँ पर कायम है, Lockdown की पूरी पालना की जा रही है और आप देख रहे हैं इस समय बाजार की जो सड़कें मेरे कैमरा पर्सन दिखा रहे हैं कि बिल्कुल सुनसान है, वही लोग सिर्फ यहाँ पर सड़क पर दिखाई दे रहे हैं जो किसी आवश्यक कार्य से हैं या पैदल निकले हुए हैं। और आगे आप देखेंगे तो पुलिस के जो जवान हैं, पुलिस के कर्मचारी पूरी तरह से मुस्तैद हैं और सभी लोग जो आने जाने वाले वाहन हैं उनको चेक कर रहे हैं, बिना <clears throat> किसी आवश्यक कार्य की जो निकल रहे हैं उनके ऊपर कार्रवाई भी की जा रही है। यहाँ पर मेरे कैमरा पर्सन को कहूँगा कि अब वो इस तरफ भी दिखाएं, जहाँ पर इस बाजार का दूसरा वे है, दूसरी विंग है, जहाँ पर पूरी तरह सन्नाटा पसरा हुआ है और लोग जो है अपने घरों में कैद हैं। हालांकि ये बात सही है कि Modified Lockdown के दूसरे चरण के अंदर आज टोल स्टार्ट हो गए हैं, रेवेन्यू जनरेट करने का जो गवर्नमेंट का एडवाइजरी थी वो स्टार्ट हो गई है, लेकिन उसके बाद भी कहीं ना कहीं अब लोगों के अंदर भी ये जागरूकता देखी जा रही है कि कोरोना से बचना है, क्योंकि फर्स्ट इंडिया भी लगातार लोगों से इसी मुहिम की बात।
बिल्कुल कोरोना से बचना है तो घर पर रहना बहुत जरूरी है। बहुत शुक्रिया अदिति आपका, राजीव आपका और कौशल।